आज हम आपको बताने जा रहे हैं भगवान शिव के दस ऐसे मंदिर जिनकी रहस्यमई और चमतकारिक सक्तियों के कारण वैज्ञानिक भी हैरान है चलो, अब भारत के सबसे रहस्यमई शिव मंदिरों की सफर की सरवात करते हैं एक काल भैरव मंदिर वारानसी काल भैरव के इस मंदिर की खास और चौकाने वाली बात ये है कि इस मंदिर में भगवान को भोग के तौर पर मधिरा यानि शराब चढ़ाई जाती है और भक्तों को भी प्रसाद के तौर पर शराब या शराब की खाली बोतल दी जाती है इस मंदिर में हर दिन बहुत से लोग दर्शन करने आते हैं और माना जाता है कि मंदिर में शराब चड़ाने से लोगों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है दो इस्तंभेस्वर महादेव मंदिर गुजरात गुजरात की राजधानी गांधी नगर से 150 किलो मीटर दूर कवी कमबोई नाम की जगह पर स्तंभेस्वर महादेव नाम का प्राचीन शिव मंदिर मौजूद है भगवान शिव का यह प्राचीन मंदिर अरब सागर के कैमबे तट पर मौजूद है और इस मंदिर की खास बात ये है कि समुद्र किनारे मौजूद होने के कारण ये मंदिर दिन में दो बार पूरी तरह समुद्र में गायब हो जाता है दरासल ये घटना चमतकार नहीं बलकि प्राकृतिक है क्योंकि जब समुद्र में जवार भाटा आता है तो समुद्र में पानी का स्तर बढ़ जाता है और मंदिर पूरी तरह समुद्र में डूब जाता है यहां दिन में दो बार सुबह और शाम के समय जवार भाटा आता है और मंदिर पानी में गायब हो जाता है भक्त भगवान शिव जी के दर्शन के लिए लंबी कतारों में खड़े होकर पानी के हटने का इंतजार करते हैं और मंदिर में जाते समय सभी भक्तों को जवार भाटा आने का समय भी बताया जाता है। मंदिर बनाया गया है। क्यूंकि इस मंदिर पर हर बारा साल बाद अकाशी ये बिजली गिरती है और इसी वजह से इस मंदिर को बिजली महादेव नाम दिया गया है। बिजली मंदिर की शिवलिंग की उपर गिडती है जिससे शिवलिंग कई हिस्सों में तूट कर बिखर जाता है और मंदिर का पुजारी सभी टुकड़ों को इकथा करके उनहें मखः से जोड़ कर दोबारा ठोस रूप देता है मक्षन सेबने होने की कारण इसे मक्षन महादेव भी कहा जाता है इस मंदिर पर होने वाले व्रजपात की पौरानिक कहानी स्थानिय लोग बताते हैं कि प्राचीन काल में इस जगह पर कुलांत नाम का दैत्य रहा करता था और एक दिन उसने एक विशाल अजगर का रूप ले लिया और ब्यास नदी में कुंडली मार कर बैठ गया ताकि वह पूरी घाटी को जल में इबो कर खत्म कर सके इसके बाद भगवान शिव भक्तों की रक्षा के लिए आये और अपने त्रिशूल से अजगर का वद किया और लोगों की जान बचाई माना जाता है कि रोहतांग सेमंडी तक फेले पहाड कुलांत अजगर का ही शरीर था जो उसकी मौत के बाद पहाड में बदल गया कुलांत की मौत के बाद भी जब स्थानी ये लोगों का डर नहीं गया तो शिव जी कुलांत के माथे पर यानी पहाड की छोटी पर ही बस गये और बारिश के देविंद्र को आदेश दिया कि कुल्लू वासियों पर आने वाले सभी संकट को बिजली के रूप में उनके उपर गिराना और माना जाता है तभी से कुल्लू घाटी के सभी संकट भगवान शिव अपने उपर सहते है पोर्ट टिटिलागड शिव मंदिर ओढ़िशा में तितलागड के कुम हड़ा पहाडी में भगवान शिव का रहस्यमई मंदिर मौजूद है और इस मंदिर की खास बात ये है कि बाहर चाहे कितनी भी गर्मी हो यह मंदिर अंदर से हमेशा ठंडा ही रहता है कहा जाता है बाहर तापमान जितना ज्यादा बढ़ता है मंदिर के अंदर का तापमान उतना ही कम होता जाता है तितलागड पहाडियों में बसे होने के कारण ओडिशा की सबसे गर्म जगह है जहां का तापमान 50 Celsius तक चला जाता है लेकिन मंदर के अंदर का तापमान 10 Celsius तक ही रहता है और ज्यादा देर मंदर के अंदर बैठने से ठंड की वजह से कंबल ओड़ना पड़ता है मंदर के अंदर इतनी ठंड क्यों पड़ती है इसका साफ पता विज्ञानिक भी नहीं लगा पाए है लेकिन अनुमान लगाया जाता है कि मंदिर में मौजूद भगवान शिव और माता पारवती की मूर्तियों से ठंडी हवा निकलती है जिससे पूरा मंदिर ठंडा रहता है पांच एरावतेशवर मंदिर तमिलनाड एरावतेशवर मंदिर तमिलनाड के कुम्भ कोणम में मौजूद एक हिंदू मंदिर है जिसे बारावी सदी में चोल बंच के राजाओं ने बनाया था ये मंदिर भगवान शिव जी को समर्पित है इस मंदिर की खास बात इसकी सीडियां है जिन्हें इस तरीके से बनाया गया है कि इन पर कदम रखने पर इन से मधुर संगीत की अलग-अलग ध्वनी सुनाई देती है ये ध्वनी क्यों आती है और इसके पीछे का कारण क्या है इसका साफ पता आज तक नहीं चल पाया है साल 2004 में इस मंदिर को युनेस्को के विश्व विरासत स्थल में भी जगह दी गई है 6 कैलासा मंदिर एलोरा महाराश्टर की अलोरा की गुफाओं में मौझूद भगवान शिव का कैलासा मंदिर एक ही पत्थर को काट कर बनाया गया हिंदूों की सबसे बड़ा मंदिर है कैलासा मंदिर की खास बात इस मंदिर की बनावट है जिसे सिर्फ एक ही पत्थर को तराश कर बनाया गया है और एक ही पत्थर पर बनाई गई ये दुनिया की सबसे बड़ी आकरती है पूरा तत्वविद के अनुसार इस मंदिर को आठवी सदी में बनाया गया होगा और इसे बनाने के लिए यहां से 2000 टन पत्थर निकाले गए होंगे इस मंदिर की सबसे हैरान करने वाली बात ये है कि जिस तरीके से इस मंदिर को बनाया गया है ऐसा आज के समय में इतनी टेकनोलोजी और इंजीनियरिंग के होने के बाद भी नामुम्किन सा लगता है इसलिए हैरानी की बात है कि हजारों साल पहले के लोगों ने बिना किसी टेकनॉलोजी और ज्यादा घ्यान के इस मंदिर को इतनी सुन्दर्ता से कैसे बनाया होगा पुरा तत्व विद का मानना है कि आज की तकनीक का इस्तिमाल करते हुए 2000 टन पत्थर को निकाल कर इस तरह के मंदिर को बनाने में 100 साल तक लग सकते है लेकिन ये मंदिर उस समय सिर्फ 18 सालों में बन कर तयार हुआ था भगवान शिव के इस मंदिर को इसकी अनोखी बनावट के लिए यूनेस को विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है राजस्थान में धौलपूर के जंगलों में भगवान शिव का ऐसा चमतकारी मंदिर मौजूद है जहां पर शिवलिंग दिन में तीन बार रंग बदलता है इस मंदिर का नाम अचलेश्वर महादेव है और इसका इतिहास किसी को नहीं पता जेसे कि इस मंदिर को कब और किसने बनवाया था मंदिर में मौजूद शिवलिंग का रंग सुबह के समय लाल दोपहर के समय के सरिया और शाम के समय सावला हो जाता है लेकिन शिवलिंग का रंग क्यों बदलता है इसका पता नहीं चल पाया है इस शिवलिंग की एक और खास बात ये है कि इस शिवलिंग की गहराई कितनी है इसका पता आज तक नहीं चल पाया है एक बार शिवलिंग के आखिरी चोर तक पहुँचने के लिए खुदाई करवाई गई थी लेकिन जमीन के बहत नीचे तक खोदने के बाद भी जब शिवलिंग का आखिरी चोर नहीं मिल पाया तो खुदाई को बंद करवा दिया गया था निश्कलंक महादेव मंदिर भावनगर गुजरात के कोलियाक तट पर मौजूद भगवान शिवजी का मंदिर है इस मंदिर में पाँच शिवलिंग मौजूद है जिनके सामने नंदी जी की मूर्ती भी मौजूद है इन शिवलिंगों को स्वयंभू माना जाता है यानि कि ये शिवलिंग खुद ही प्रकट हुए थे ये मंदिर समुट्री तट से डेड़ किलोमीटर दूर अरब सागर में मौजूद है और भारी जुआर के दौरान पूरा मंदिर समुंदर में डुब जाता है और मंदिर की ध्वजा ही दिखाई देती है भक्त जुआर कम होने के बाद मंदिर के दर्शन करने जाते हैं ये एक प्राचीन मंदिर है और इसे कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि समुंदर कातेज बहाव भी इसका कुछ नहीं बिगाडती इस मंदिर का इतिहास महाभारत काल से जुड़ा है माना जाता है कि कुरुक्षेत्र युद्ध के बाद अपने कौरव भाईयों की हत्या करने के बाद पांडव इस पाप का प्रायश्चित करना चाहते थे जिसके लिए उन्होंने श्री कृष्ण से मदद ली और कृष्ण ने पांडवों को एक काला ध्वज और एक काली गाय दी और कहा कि तुम्हें इस काले ध्वज और काली गाय का पीछा तब तक करना है जब तक दोनों का रंग सफेद नहीं हो जाता और जहां पर भी इनका रंग सफेद होता है वहाँ पर पांडवों को भगवान शिव की तपस्या करनी है क्यूंकि भगवान शिव ही उन्हें इस पाप से मुक्त करा सकते हैं इसके बाद पांडव भगवान श्री कृष्ण की बात मान कर काला ध्वज हाथ में लेकर काली गाय का अनुसरण करने लगे और कई सालों तक पीछा करने के बाद कोलियाक तट पहुँचने पर गाय और ध्वजा दोनों का रंग सफेद हुआ और वहीं पर पांडव शिव जी की तपस्या करने लगे पांडवों की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने पांचों पांडवों को शिवलिंग के रूप में दर्शन दिया और पांचों को कौर्वों की हत्या के पाप से मुक्त किया वही पांच शिव लिंग आज भी उसी जगह पर मौजूद है और इस जगह पर भगवान शिव ने पांडवों को कौरवों की हत्या के पाप के कलंक से मुक्त कराया था इसलिए इसे निश कलंक महादेव नाम दिया गया 9. केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड भगवान शिव के श्री केदारनाथ मंदिर को तो लगभग सभी भारतिय जानते होंगे और इस मंदिर का दर्शन करना बहुत से लोगों का सपना भी होगा केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में मन्दाखिनी नदी के पास मौजूद है केदारनाथ मंदिर बाराज योती लिंगो में से सबसे प्रसिद्ध है और प्रसिद्ध होने के साथ ही यह मंदिर अपने में बहुत से रहस्यों को भी समाए हुए है माना जाता है कि केदारनाथ मंदिर को पांडवो द्वारा बनाया गया था और कहानी है कि महाभारत के युद्ध में अपने कौरव भाईयों की हत्या के बाद भगवान शिव पांडवो से रुड़ गए थे जिसके बाद पांडव शिव जी को प्रसंद करने के लिए उन्हें ढूंडने काशी पहुँच गए लेकिन शिव जी वहां से छुपकर केदारनाथ पहुँच गए जब पांडव शिव जी का पीछा करते हुए केदारनाथ भी पहुँच गए तो भगवान शिव ने भैंस का रूप लेकर भैंसों के जुंड में छिप गए पर भीम ने उन्हें भैंस के रूप में भी पहचान लिया तो शिव जी जमीन के नीचे समाने लगे लेकिन भीम ने उनकी पूँच पकड़ ली जिससे भैंस का मुख नेपाल में निकला और शिवलिंग बन गया और वहाँ पर श्री पशुपतिनाथ जी का मंदिर बनवाया गया और भैंस के पीठ का कूबड़ वाला हिस्सा केदारनाथ में ही रह गया जो शिवलिंग बन गया अतः इन दोनों ही स्थानों के शिवलिंग स्वयम्भू है इसके बाद पांडवो ने इस शिवलिंग की पूजा की और यहां मंदिर का निर्माण किया मंदिर के निर्माण में इंटरलोकिंग तकनीक के साथ विशालकाए पत्थरों का इस्तिमाल किया गया है और प्राचीन समय में इस तरह से मंदिर को बनाना आज भी लोगों को हैरान करती है मंदिर की बनावट कुछ ऐसी थी कि 13 वीओं से 17 वी शताबदी तक आए छोटे से हिम्युग में यह मंदिर 400 सालों तक बर्फ में दबा रहा लेकिन बर्फ हटने के बाद भी मंदिर पूरी तरह से सुरक्षित था पहाडी में मौजूद, मुश्किल रास्ता और ज्यादा बर्फबारी होने के कारण केदारनाथ मंदिर को दीपा वली के दूसरे दिन से 6 महीनों के लिए बंद किया जाता है लेकिन हैरानी की बात है कि 6 महीनों के बाद जब मंदिर के कपाट खुलते हैं तो मंदिर के अंदर का दीपक तब भी निरंतर जल रहा होता है और मंदिर की सफाई भी वैसी ही होती है जैसे मंदिर को बंद करते समय थी केदारनाथ मंदिर का चमतकार हाल ही में 2003 में केदारनाथ में आये बाड में भी दिखा था ये बाड इतना भयंकर था कि इसमें दस हजार के करीब लोगों की मौत हो गई थी और आसपास की सभी इमारतें बह गई लेकिन भगवान शिव का चमतकार ही था कि एक विशाल काय पत्थर पानी में बह कर आया और ठीक मंदिर के पीछे आकर रुख गया जिससे बाड का पानी दो हिस्सों में बंट गया और मंदिर पूरी तरह सुरक्षित रहा केदारनाथ मंदिर के ये सभी रहस्य और छमतकार ही इसे सभी जियोती लिंगों में सबसे सर्वश्रेष्ट बनाते हैं 10. असीरगड शिव मंदिर, मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश के बुरहानपुर शहर में असीरगड नाम का किला मौजूद है जिसे माना जाता है कि पंदरवी शताबदी में असा अहीर नाम के राजा ने बनाया था इस किले में एक प्राचीन शिव मंदिर मौजूद है जिसे गुप्तेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है माना जाता है कि इस मंदिर में हर रात महाभारत के अमर पात्र अश्वत अथामा भगवान शिव की पूजा करने आते है अश्वत अथामा महाभारत में कौरव के योद्धा थे और युद्ध में हुए उनके पिता द्रोणाचार्य की मौत का बदला लेने के लिए युद्ध खत्म होने के बाद अश्वरत अथामा ने रात के समय पांडव पुत्रों की हत्या कर दी थी जिसके बाद भगवान श्री कृष्णा ने अश्वरत अथामा को श्राब दिया था कि कल्योग खत्म होने तक अश्वरत अथामा की मृत्यू नहीं होगी और उन्हें तब तक हर तरह की बीमारी और पीड़ा को सहना पड़ेगा और उनके दर्द और जख्म भी कभी नहीं भरेंगे अश्वरत अथामा के माथे पर बचपन से एक दिव्यमणी भी मौजूद थी जिसे श्री कृष्ण ने निकाल दिया था कहा जाता है श्राब के बाद अश्वरत अथामा जगह जगह भटक रहे हैं और भगवान शिव की पूजा करने के लिए वह असीर घड किले में मौजूद इस शिव मंदिर में हर रात आते हैं आश्नर्य की बात है कि रात के समय मंदिर का दर्वाजा बंद कर दिया जाता है लेकिन जब सुबह जैसे ही दर्वाजे को खोला जाता है तो मंदिर के शिवलिंग में हर रोज ताजा फूल और चंदन चड़ाये हुए मिलते हैं किले के आसपास के गाउं के कुछ लोगों ने भी अश्वत थामा को देखे जाने की बात मानी है और उनका कहना है कि कई बार उन्हें 10 से 12 फुट का इंसान देखने को मिला है जिसके माथे और शरीर में बहुत से जख्म है और वह जख्म को ठीक करने के लिए लोगों से तेल और हल्दी मांगता है शिवलिंग में रोजाना नए फूल के चड़ावे के रहस्य को सुलजाने के लिए बहुत से न्यूस चैनल के रिपोर्ट्स ने भी किले में रुक कर रहस्य को सुलजाने की कोशिश की लेकिन उन्हें अश्वत अथामा तो कभी नहीं दिखा लेकिन शिवलिंग में सुबह नया फूल और चंदन देखने को जरूर मिलता था एथे भारत के दस सबसे रहस्य मई और चमतकारिक शिव मंदिर जिनके रहस्य से वैग्यानिक भी है हैरान ऐसी ही जानकारी के लिए मिस्टीरियश फैक्ट को सब्सक्राइब करें धन्यवाद